Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब लोग? सो गाइस, आज मैंने क्रिएट किया है ये Traditional Festive Makeup look. इसे आप वैसे किसी भी फेस्टिवल पे कर सकते हो, जो भी हमारे ट्रेडिशनल फेस्टिवल होते हैं, जैसे अभी करवा चौथ आ रहा है, आप उस पर कर सकते हो, दिवाली वाले दिन कर सकते हो, आपके घर में कोई फंक्शन है, पूजा पाठ है, आप तब कर सकते हो। आपकी नई नई शादी हुई है, आपको शादी के बाद मेकअप करना है ना, आप इस तरीके से रेडी हो सकते हो। बहुत ही अच्छा लगता है मुझे ना पर्सनली इस तरीके के ट्रेडिशनल मेकअप बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं। मैंने इस मेकअप लुक को कैसे क्रिएट किया है चलिए मैं आपको बताती हूँ, और सबके लिंक्स आपको प्रोडक्ट्स के मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। मेकअप करने से पहले बारी आती है स्किन केयर की। अभी मेरा फेस देखो कितना डल लग रहा है, तो सबसे पहले मैं कर रही हूँ अपना फेस वॉश, जिसके लिए मैं यूज़ कर रही हूँ Dermavive का हाइड्रा क्लिनजर। इसका ना टेक्सचर काफ़ी watery and gel based kind of texture है, तो इससे फेस वॉश करने के बाद ना स्किन बिल्कुल भी ड्राई एंड पैची फील नहीं होती है, एकदम स्किन बिल्कुल सॉफ्ट हो जाती है। ये सुटेबल है फॉर ऑल स्किन टाइप्स। अब मैं अपनी स्किन को मॉइस्चराइज़ करने के लिए यूज़ कर रही हूँ न्यूट्रीडर्म का मॉइस्चराइजिंग लोशन। इसकी मैंने बहुत तारीफ़ सुनी थी, तो मैंने कहा चलो इसे इस बार ट्राई किया जाए। एंड सच में गाइस ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। इसको लगाने के बाद आपकी स्किन बिल्कुल भी ग्रीसी ऑयली फील नहीं होती, इतना स्मूथ टेक्सचर हो जाता है ना स्किन का आपका। मतलब अगर आपको ओपन पोर्स की प्रॉब्लम ना हो ना तो आप इसे एज अ Primer यूज़ कर सकते हो, क्योंकि आपकी स्किन का टेक्सचर बहुत ही स्मूथ कर देता है। सच में मुझे मेरी स्किन इतनी अच्छी लगती है ना इसको लगाने के बाद कि बार बार टच करने का मन करता है। अब मैं यूज़ कर रही हूँ Dermavive का मॉइस्चराइजिंग लोशन। इसे मैं अपने हाथों पे यूज़ करूँगी, क्योंकि मैंने फेस को तो न्यूट्रीडर्म के मॉइस्चराइज़र से अच्छे से मॉइस्चराइज़ कर लिया था। ये वाला जो लोशन है ना गाइज, ये स्किन को बहुत अच्छे से डीपली मॉइस्चराइज कर देता है। सो, ये प्रोडक्ट्स बहुत ही अच्छे हैं। इन तीनों का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो डेफिनेटली आप इनको ट्राई ज़रूर करके देखना, सच में ये बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं। चलिए अब बढ़ते हैं मेकअप की तरफ। तो मेकअप का जो सबसे पहला स्टेप है वो है Primer. तो Primer के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ रेने का बॉलीवुड फिल्टर फेस Primer, और ये हर टाइप के स्किन पे सूट कर जाएगा। मतलब चाहे स्किन ऑयली हो, सेंसिटिव हो, एक्ने प्रोन स्किन हो, ड्राई स्किन हो, कॉम्बिनेशन स्किन हो, सब पे सूट कर जाएगा। इसका टेक्सचर एंड इसका फॉर्मूला बहुत ही अच्छा है। आज मैं फाउंडेशन के लिए यूज़ कर रही हूँ स्विस ब्यूटी का एयर ब्रश फिनिश फाउंडेशन। मैंने ना इस फाउंडेशन को गर्मियों में परचेज़ किया था, तो उस टाइम पे मैं इसका ज़्यादा यूज़ नहीं कर पा रही थी, लेकिन अब जैसे ही थोड़ा वेदर ये चेंज हुआ है, आप यकीन नहीं मानोगे ये फाउंडेशन मुझे इतना पसंद आ रहा है। एक तो ये इतनी नेचुरल कवरेज देता है, ऐसा है लगाने के बाद लगता ही नहीं है कि फाउंडेशन लगाया। अभी आप देखो मैं ब्लेंड करूंगी, आप देखना ऐसा लगता है मेरी स्किन है जो और बेहतर हो गई है। सच में ये फाउंडेशन मुझे बहुत अच्छा लगता है।
आप इसे बिल्डेबल कर सकते हो। अगर आपको लगे कि आ, कम प्रोडक्ट के साथ आपको अच्छी कवरेज नहीं मिली तो आप बिल्डेबल कर सकते हो। मैंने जो ब्रश है ब्लेंडिंग के लिए यूज़ किया है वो है पैक का, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी इस ब्रश का। Concealer के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ मेबलिन फिटमी का Concealer. ये Concealer मुझे बहुत पसंद है क्योंकि ये अच्छी कवरेज भी देता है एंड ये क्रीज़ नहीं करता बिल्कुल भी। मेरी आईज़ के नीचे तो क्रीज़ नहीं करता। अब बाकी सबका अपना अपना एक्सपीरियंस होता है हर किसी प्रोडक्ट को लेके। मेरी आईज़ के नीचे तो ये बिल्कुल भी क्रीज़ नहीं करता एंड फिनिश भी मुझे इसकी बहुत पसंद है। नाउ अब मैं क्रीम ब्लश के लिए यूज़ कर रही हूँ री कोड का ये ब्लश है। मैंने कई बार इसे यूज़ किया अपनी वीडियोस में, मुझे पसंद ही इतना है। मैं ना मोस्टली वही प्रोडक्ट निकालती हूँ अपनी वीडियोस में जो मुझे पसंद होते हैं। कई प्रोडक्ट्स तो ऐसे होते हैं मेरे रखे ही रह जाते हैं, मतलब कई फाउंडेशंस ऐसे हैं जो मैं यूज़ ही नहीं करती। मतलब ऐसा होता है ना, जो चीज़ हमें ज़्यादा पसंद होती है, हमारे जो फेवरेट्स होते हैं, मेरा तो हाथ उन्हीं पे जाता है। मतलब मुझे मेकअप लुक करना है होता है ना तो पता नहीं क्या होता है, मैं बार बार उन्हीं को ही यूज़ करने लग जाती हूँ। सो एनीवेज सबके साथ ऐसा ही होता है, जो फेवरेट्स होते हैं ना वो ही पहले हम यूज़ करते हैं। अब अपने बेस को सेट किया है मैंने मेबलिन फिटमी के प्रेस्ड Compact powder के साथ एंड अब अपनी आईब्रोज़ को बहुत ही नेचुरली डिफाइन करेंगे, मतलब थोड़ा सा शेप मेंटेन करेंगे, गैपिंग को फिल करेंगे, that's it, ज़्यादा ड्रामेटिक नहीं करना। और इसके लिए मैं यूज़ कर रही हूँ स्विस ब्यूटी की आईब्रो पेंसिल, बहुत ही अच्छी आईब्रो पेंसिल है, डेफिनेटली ट्राई कर सकते हो। I look को क्रिएट करने के लिए आज मैंने यूज़ किया है कफ्स एंड लैशेस का ये इंचेंटिंग आई शेडो पैलेट। इसमें काफ़ी सारे शेड्स हैं, तो आपका ये एक पैलेट बहुत मतलब यूज़फुल रहता है आपके लिए। तो सॉरी मैं यहाँ क्लिप ही ऐड करना भूल गई थी, मैंने कौन कौन सा कलर पिक किया था इस पैलेट में से। मैं आपको वैसे बता देती हूँ, एक रस्ट कलर था, ऑरेंज रस्ट कलर, उसको मैंने क्रीज पे लिया और इसमें रेड कलर तो नहीं था लेकिन एक मेहरून काइंड ऑफ थोड़ा कलर था, उसको मैंने आउटर we पे लगाया एंड एक गोल्डन शेड था शिमरी, उसको मैंने आईलिड पे लगाया। एंड उसके बाद मैंने जो गोल्डन एंड जो मेहरून का जो बॉर्डर था उसको अच्छे से ब्लेंड किया। आप यकीन मानिए ये I look इतना अच्छा लग रहा था ना, मतलब जितना मैंने सोचा भी नहीं था मुझे उससे भी ज़्यादा खुद को ही अच्छा लगा। रीकोड का डुओ पेन यूज़ किया जिसमें एक साइड पे आईलाइनर है, दूसरी साइड पे काजल है, तो मैंने आईलाइनर एंड काजल दोनों उसी से लगाया एंड उसके बाद हाइलाइटर से जो भी हाईएस्ट पॉइंट्स थे उनको कवर अप कर लिया एंड मैंने जो थोड़ा वो मेहरून वाला शेड था अपनी लोअर लैश लाइन पे भी लगाया, उसको अच्छे से ब्लेंड कर लिया। एंड मैंने ना फॉल्सीज को आ, कट कर लिया, सिर्फ उसका जो कोना होता है ना लास्ट का, उसको आज लगाया अपनी आ, जो आईलैश है वहाँ पे। मतलब मैंने कंप्लीट पूरी आईलैश नहीं लगाई, सिर्फ एक टुकड़ा कोने पे लगाया और बहुत ही अच्छा लग रहा था। और मस्कारा मैंने यूज़ किया था मेबलिन का स्काई हाई मस्कारा, जो कि बहुत ही अच्छा मस्कारा है, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। एंड बाकी का जो फेस मेकअप है उसके लिए आप देख सकते हो मैं शुगर का फेस पैलेट यूज़ कर रही हूँ, जो कि बहुत ही अच्छा फेस पैलेट है। अगर आप अच्छा एक फेस पैलेट चाहते हो तो डेफिनेटली इसमें आप इन्वेस्ट कर सकते हो। हाइलाइटर भी बहुत अच्छा है, बिल्कुल भी चंकी पार्टिकल्स नहीं है।
देन उसके बाद मैंने मार्स के वंडर मेकअप फिक्सर से अपने पूरे बेस को सेट कर लिया और उसके बाद शुगर के पैलेट में से हाइलाइटर को लगाया अपने फेस के सारे हाईएस्ट पॉइंट्स पे, जिसके बाद मेकअप एक अलग ही लेवल पे चला जाता है। स्किन भी बहुत अच्छा ग्लो करती है। और अच्छे से ना हाइलाइटर लगाने के बाद उसको ब्लेंड कर लिया करो ताकि वो बिल्कुल नेचुरल लगे। अब लिप मेकअप की बारी, जिसके लिए मैं पहले यूज़ कर रही हूँ मार्स का ये लिप लाइनर है रेड कलर का। अच्छे से लिप लाइनर मैं लगा रही हूँ, जो लिप्स के कॉर्नर होते हैं ना वहाँ पे लिपस्टिक की बजाय लिप लाइनर को अच्छे से फिल कर लिया करो ताकि ना वहाँ से लिपस्टिक फैले ना, ठीक है। ये एक हैक है, इसे ट्राई करोगे। बहुत लोगों की लिपस्टिक ना कॉर्नर में से बाहर निकल जाती है, तो वहाँ पे आप लाइनर को अच्छे से फिल कर लिया करो। फिर मैंने स्विस ब्यूटी के इस लिप पैलेट में से रेड कलर लिया, जो कि बहुत अच्छा रेड कलर है, उसे लगाया। एंड उसके बाद मैंने ये जो गेम चेंजर मैं इसको बोलती हूँ, देखना पूरा लुक बदल जाता है लिपस्टिक का। ये स्टे क्विकी का लिप ऑयल है, बहुत ही अच्छा। इसको लगाने के बाद एकदम लिप्स देखो कितने बढ़िया लगते हैं। सो, अब मेकअप मेरा हो चुका है कंप्लीट। अब अपना साड़ी वाड़ी पहनते हैं, ज्वेलरी पहनते हैं और फिर मैं आपको दिखाती हूँ अपना फाइनल लुक। सो, ये रहा मेरा फाइनल लुक गाइस। मतलब मुझे इतना अच्छा लग रहा था खुद को। मैं ना इस तरीके से ट्रेडिशनल तरीके से तैयार नहीं होती हूँ नॉर्मली, मैं आपको सच बताऊँ तो। लेकिन जब तैयार हुई मैं तो खुद को ही मिरर में यार देखी जा रही देखी जा रही, मैंने कहा हाय ये लुक मेरे पे कितना अच्छा लग रहा है। इस तरीके से ना स्लीक हेयर बन बना लो और बस फिर पीछे थोड़ा गजरा वजरा लगा लो। एक तो इतना सिंपल सा हेयर स्टाइल इतनी जल्दी बन जाता है, पता भी नहीं चलता। यहाँ पर मैं जब फ्लॉन्ट कर रही थी तो इतने में मेरे हस्बैंड रूम में एंटर किए और उन्होंने मेरा ये लुक देखा ना तो वो भी बहुत हैरान हुए। हैरान से मतलब क्योंकि मैं नॉर्मली ऐसा लुक नहीं करती हूँ, बहुत ही मतलब मैं सिंपल तरीके से रहती हूँ, हैवी ज्वेलरी जूड़ा गजरा मैं नहीं करती। तो उन्होंने देखा तो उन्होंने भी कहा नहीं बहुत ही अच्छा लुक लग रहा है, इस तरीके का लुक किया करो, उनको बहुत पसंद आया। तो मेरे हस्बैंड ने भी मुझे अप्रिशिएट किया कि ये लुक आप पे बहुत ही अच्छा लग रहा है। सो, आपको कैसा लग रहा है आप मुझे ज़रूर कमेंट करके बताना। जितने भी प्रोडक्ट्स मैं यूज़ करूँगी सबके लिंक आपको दे दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में।